मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली को सबसे पहले तो हैप्पी नवरात्रि। और आज हम दोस्तों बनाएंगे दो रेसिपी जो कि व्रत में खा के आपको एनर्जी मिलेगा और स्वाद तो इसका बहुत लाजवाब है। तो आज हम बनाएंगे पुदीने के चटपटे आलू और साबूदाने का शरबत। तो इसके लिए मैंने थोड़े सामान ले लिए। मैंने यहाँ पे एक कटोरी साबूदाना ले लिया छोटी, थोड़े से काजू, थोड़े से बादाम। तो यहाँ पे साबूदाने को हम एक कपड़े पे डाल के अच्छे से पोंछ लेंगे और उसके इसको ग्राइंडर में डाल के इसका हम पाउडर बना लेंगे और छन्नी से छान लेंगे। तो हमें कस्टर्ड मिल गया साबूदाने का। तो इसी से हम बनाएंगे साबूदाने का शरबत, जो कि आप व्रत में खा के इंजॉय कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने ले लिया एक पतीला। पतीले में डालेंगे हम आधा लीटर दूध। दूध मेरा फुल क्रीम है और पहले से उबला हुआ दूध था। आपको जो पसंद हो आप वो दूध ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दूध ले लिया पतीले में और इसमें हम लगा देंगे एक उबाल। एक उबाल आ गया है, इसको हम स्लो फ्लेम पे दो मिनट और पका लेते हैं। तो अपने दूध को हम दो मिनट पकाने के बाद में इसमें डाल देंगे हम चीनी। चीनी डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, लेकिन चीनी भी कम डालेंगे क्योंकि मीठा हम बाद में डालेंगे। और तो चीनी डाल के भी इसको हम अच्छे से मेल्ट कर लेते हैं। तो चीनी हमारी यहाँ पे अच्छे से मेल्ट हो गई है और दूध हमारा मीडियम टू लो फ्लेम पे ही है। और इसी में डाल देंगे अब हम अपने साबूदाने का पाउडर। इसको हम डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। तो ये हमारा ओरिजिनल देसी कस्टर्ड पाउडर बनके हो गया है तैयार। तो इसको डाल के हम अपने दूध को थोड़ा सा गाढ़ा कर लेंगे और इसी में डाल देंगे हम अपने काजू बादाम जिसका हमने पाउडर बना के रखा था, और इसको भी डाल के अच्छे से मिक्स करके और अब यहाँ पे हम इसको लो फ्लेम पे पाँच मिनट अच्छे से पका लेंगे। तो पाँच मिनट पकाएंगे तो हमारा दूध थोड़ा सा थिक हो जाएगा और ठंडा होने के बाद में और थिक हो जाएगा। तो इसको पहले हम पाँच मिनट अच्छे से पका लेते हैं। और यहाँ पे हम इसको पाँच मिनट पका लिए हैं। अब फ्लेम को हम कर देंगे बंद और इसको हम रूम टेम्परेचर पे आने देंगे। उसके बाद इसको हम रख देंगे फ्रिज में। फ्रिज में आप उतनी देर रखिए जितना आपको ठंडा पसंद हो। तो मैंने यहाँ पे इसको आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया है। और यहाँ पे मैंने ले लिया मिक्सी का जार। इसमें हम डाल देंगे खूब सारा हरा धनिया और साथ में डालेंगे खूब सारी पुदीना। और तीखे के लिए हम डालेंगे इसमें छः सात हरी मिर्ची और साथ में जाएगा इसमें सेंधा नमक स्वाद के अनुसार और दो चम्मच इसमें डालेंगे हम नींबू का रस क्योंकि चटपटा बनाना है, और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। और अपने इसको हम पीस के निकाल लेंगे एक कटोरी में। और यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली। कढ़ाई में डालेंगे आधा चम्मच घी और इसमें डाल देंगे हम मूंगफली। मूंगफली को मैंने सूखे कपड़े से अच्छे से पोंछ लिया है। और यहाँ पे हम मीडियम टू लो फ्लेम पे मूंगफली को अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने चार पाँच मिनट मूंगफली को फ्राई कर लिया है और इसी में डाल देंगे हम अपने मखाने को। तो मखाने को भी इसमें हम मूंगफली के साथ अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक हमारे मखाने क्रिस्पी नहीं हो जाते हैं। तो मखानों को अपने हम अच्छे से पहले फ्राई कर लेंगे।
तो यहाँ पे हमारे मखाने और मूंगफली दोनों अच्छे से फ्राई हो गया। अब इनको निकाल लेते हैं हम प्लेट में। और फिर से हमने उसी कढ़ाई में एक चम्मच डाल दिया भर के घी और इसमें डालेंगे हम उबले हुए आलू। इनको मैंने इसे मोटा मोटा रफली काट लिया है और यहाँ पे फ्लेम हमारी मीडियम टू हाई है। तो पहले हम दो मिनट आलू को टच नहीं करेंगे, उसके बाद इसको हम उलटते पलटते बढ़िया से गोल्डन ब्राउन होने तक ही फ्राई कर लेंगे। तो हमारे आलू बढ़िया से हो गए हैं फ्राई और इसमें डाल देंगे हम चटनी। पहले हम थोड़ी सी चटनी डाल के इसको हम अच्छे से कर देंगे मिक्स मिक्स। तो यहाँ पे हमने चटनी को कर दिया है मिक्स। तो देखिए हमारी चटनी कितनी बढ़िया लग रही है आलू में हरी हरी, ताकि आपका मन भी हरा हरा रहे और आप लोग मुझे लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। और इसमें थोड़ी सी चटनी हम और डाल देंगे। चटनी अपने हिसाब से डालिए जितना आपको चटपटा पसंद हो। तो देखिए इसको भी अच्छे से कर देंगे मिक्स। और यहाँ पे हमने अपने आलूओं को चार से पाँच मिनट को बड़े से कर लिया है फ्राई। और अब इसमें डाल देंगे हम जो हमने मूंगफली मखाने को भून के रखा है। लेकिन अब आलू हमारे पूरे पक चुके हैं, अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो इसमें डालेंगे हम मूंगफली मखाने को। मखाने को ज़्यादा नहीं डालेंगे इसमें हम, नहीं तो मखाने हमारे सॉफ्ट हो जाएंगे। तो इसको जब सर्व करना हो तभी डालेंगे, तब इसको हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो यहाँ पे इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। इसको गार्निश कर देते हैं मखाने से हम। और इधर हमारा साबूदाने का शरबत भी बढ़िया से ठंडा हो गया है। तो इसको निकाल लेते हैं हम एक ग्लास में। तो ग्लास में पहले हम डालेंगे रोज़ सिरप। हमने कहा था चीनी कम डालेंगे क्योंकि रोज़ सिरप हमारा मीठा होता है। और इसमें एक चम्मच डालेंगे हम चिया सीड के बीज, जिसको मैंने दस मिनट पहले भिगो के रख दिया था। और अब इसमें डालेंगे अपना हम ठंडा ठंडा साबूदाने का कस्टर्ड। और इसको डालने के बाद में इसको एक बार हम कर देंगे अच्छे से मिक्स मिक्स। तो देखिए हमारा कितना खूबसूरत सा कलर बनके तैयार हुआ, पिंक पिंक सा शरबत। और इसी में डाल देंगे हम थोड़े से अनार के दाने। इसको हम गार्निश कर देते हैं अनार के दाने से। और इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे बादाम के थोड़े से टुकड़े। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी एक साथ दो हेल्दी रेसिपी बनके तैयार हो गई हैं। पीजिए और इन्जॉय करिए। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, अपने फैमिली फ्रेंड में इसको शेयर करें। लेकिन इस नवरात्रि इस रेसिपी को बना के खाइए दोस्तों, मज़ा आएगा। आप लोगों को एक बार फिर से हैप्पी नवरात्रि एंड thank.